हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास नाइन्थ के इकोनॉमिक्स के थर्ड चैप्टर निर्धनता एक चुनौती में आपको आगे बताएँगे। आज हम सामाजिक असुरक्षा और सामाजिक अपवर्जन के बारे में आपको बताएँगे। असुरक्षा निर्धनता के प्रति एक माप है जो कुछ विशेष समुदायों के व्यक्तियों के भावी निर्धन बने रहने और उनके निर्धनता के जो संभावनाएँ हैं उनको प्रदर्शित करती है। प्रायः यह असुरक्षा शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के अवसरों को लेकर के उनके पास क्या विकल्प मौजूद हैं उसके बारे में होती है। क्योंकि अगर रोजगार के अच्छे अवसर, अच्छी शिक्षा है तो अच्छे अवसर उपलब्ध होंगे, अगर अच्छे अवसर उपलब्ध होंगे तो अब भावी भविष्य में वो निर्धन नहीं रह जाएँगे। इस तरीके से। और दूसरा, प्राकृतिक आपदाओं के कारण, प्राकृतिक आपदाएँ जैसे बाढ़ होती है, भूकंप होता है, तो प्राकृतिक आपदाओं के कारण इन समूहों में विद्यमान जो जोखिम है उसके उसके निर्धारण के आधार पर भी हम निर्धनता को आकलित करते हैं। क्योंकि जो अन्य समूह हैं उनके तुलना में इन समूहों में, यानी कि जो ये समुदाय हैं जो निर्धन कहला रहे हैं, इन समुदायों में इन आपदाओं का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। इसके बाद आता है सामाजिक अपवर्जन। तो जिस तरीके से निर्धनता को हम सुरक्षा से मापते हैं, उसी प्रकार से सामाजिक अपवर्जन भी है। सामाजिक अपवर्जन का मतलब होता है निर्धन लोगों को अच्छा वातावरण में रहने वाले संपन्न लोगों से अपवर्जित होकर के, अलग होकर के निकृष्ट वातावरण में ही रहना पड़े और अन्य निर्धनों के साथ ही जीवन व्यतीत करना पड़े, उसी को हम सामाजिक अपवर्जन कहते हैं। तो समानता, सामाजिक अपवर्जन निर्धा के, निर्धनता के कारण तथा परिणाम दोनों ही हो सकते हैं, क्योंकि निर्धनता के कारण लोग लाभों, सुविधाओं और अच्छे अवसरों से वंचित हो जाते हैं और उसके परिणाम स्वरूप वे हमेशा ही निर्धन बने रहते हैं। तो इस तरीके से सामाजिक असुरक्षा और सामाजिक अपवर्जन दोनों ही निर्धनता को प्रदर्शित करते हैं। तो आप इन दो टॉपिक के अंतर्गत इनके शॉर्ट नोट्स तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये शॉर्ट नोट्स के तरीके से आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे। आज के लिए आपका शीर्षक इतना ही। धन्यवाद।